हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। सुबह सुबह सभी को जल्दी होती है कि नाश्ते में क्या बनाए, तो दो चम्मच तेल में पूरे परिवार के लिए बनाए चटपटा हेल्दी मज़ेदार नाश्ता, वो भी कम समय में, घर के ही कुछ सामान से टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। तो चलिए रेसिपी को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है और इसमें हमने मूंगफली डाल दी है। मूंगफली को हम भून लेंगे। तो मूंगफली के लिए हमने गैस बिल्कुल अभी स्लो रखी है, इसको जलने नहीं देना है। कंटिन्यू चलाते हुए हमने इसे आधा भून लिया है। इसी में हमने मखाने डाल दिए हैं, इसको भी भून लेंगे। आप अलग-अलग भी भून सकते हैं। मूंगफली और मखाने हमारे शरीर के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं, तो इसे हमने भून लिया है और इसे हम निकाल लेंगे। इसमें ढेर सारे मिनरल और विटामिन पाए जाते हैं। इसे निकाल कर एक साइड कर देंगे। उसी पैन में हमने एक चम्मच ऑयल फिर से डाल दिया है। अब इसमें एक चौथाई टीस्पून जीरा डाल देंगे, इसे हम भून लेंगे। और यहाँ पे हमने एक छोटा सा प्याज बारीक चॉप कर लिया था, इसको भी डाल देंगे और इसे भी भून लेंगे। ये नाश्ता पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाता है अगर आप इस तरह से बनाएंगे। यहाँ पे हमने एक मिर्च को बारीक चॉप कर लिया था, इसको भी डाल दिया, इसे भी हम भून लेंगे। अगर ये नाश्ता आपको सुबह सुबह बनाना है तो आप इसे रात में भिगो कर रख दें, जिससे सुबह आसानी से बन जाए। यहाँ पे हमने अदरक को डाल दिया था ग्रेट करके, इसे भी भून लिया और एक टमाटर को हमने इसकी प्यूरी बना ली थी, तो टमाटर को भी हमने अच्छे से भून लिया। अब इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पे एक टीस्पून लाल मिर्च, आधा टीस्पून धनिया, एक चौथाई टीस्पून हल्दी और एक चौथाई टीस्पून हमने गरम मसाला डाला है। इसे भी भून लेंगे। आप एक बार इस तरह से बना के देखिए, सच में हफ्ते में चार दिन यही बनाएंगे। यहाँ पे हमने आधा कटोरी साबूदाना लिया था, देखिए फूल कर ये इतना हो गया है और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो नाश्ता जल्दी बन जाएगा, पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। तो इसे भी हमने थोड़ा सा भून लिया है। स्वाद के अनुसार इसमें हमने नमक डाल दिया है और इसे भी हम मिक्स कर देंगे। एक बार आप इस तरह से इस नाश्ते को बना के देखना, सच में बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। तो यहाँ पे हमने एक सैसे मैगी मसाला डाला है, इसको हमने मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे हमने दो कप पानी डाल दिया है। ढक कर इसे हम पाँच मिनट पका लेंगे। ये खिचड़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो पाँच से छः मिनट हो गए हैं।
तो ये बनके तैयार हो गई है। तो इसमें हमने जो मखाने और मूंगफली भून कर रखी थी, इसको भी डालकर एक से दो मिनट अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। शानदार नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। एक बार इस तरह से आप सुबह बना के देखिए, आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे हमारे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो इसमें हमने धनिया डाल दिया है, इसको हम सर्व कर लेते हैं। Thanks for watching, take care, bye.